दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। पूरे 10 दिनों तक चलने वाले गणेश चतुर्थी का त्योहार अब बहुत ही पास है। इन दिनों का का भक्तों को बेसब्री से इंतजार रहता है। इन दिनों में भगवान गणेश की हर घर में विधिवत पूजा की जाती है। गणेश चतुर्थी अब बहुत ही समीप है और इसलिए इस त्योहार में मज़ा और उल्लास है जो इस 10 दिवसीय लंबे उत्सव के साथ आता है। जैसा कि नाम से पता चलता है कि इस शुभ अवसर पर लोग विघ्नहर्ता भगवान गणेश की पूजा पाठ, आराधना और अभ्यर्चना करते हैं। कैलाश पर्वत से उनकी माता पार्वती के साथ उनके आगमन को गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है। स्कंद पुराण के अनुसार नारद पुराण और ब्रह्मवैवर्त पुराण में भी भगवान गणेश की महिमा की गई है। उन्हें ज्ञान और बाधा निवारण के देवता के रूप में पूजा जाता है, इसलिए उन्हें विघ्नहर्ता के रूप में माना जाता है। जहां विघ्न का अर्थ है बाधाएं और हर्ता का अर्थ है जो उन्हें दूर करता है। कोई नया काम या शादी जैसे कुछ नया शुरू करने से पहले प्रथम जो देवता है भगवान गणेश की पूजा की जाती है। इस दिन को विनायक चतुर्थी या विनायक चविटी के रूप में भी माना जाता है। ये त्यौहार हिंदू चंद्र कैलेंडर के भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इस वर्ष गणेश महोत्सव 10 सितंबर 2021 से 19 सितंबर 2021 तक मनाया जाएगा। गणेश चतुर्थी 2021 तिथि और समय जो है, गणेश चतुर्थी 10 सितंबर 2021 मध्याह्न गणेश पूजा का जो मुहूर्त है सुबह में ग्यारह बज के एक मिनट से दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट तक है। चतुर्थी तिथि प्रारंभ है 10 सितंबर को दोपहर से बारह बज के अठारह मिनट, चतुर्थी समाप्त हो जाएगी 10 को नौ बज के संतावन मिनट से। गजे गणेश महोत्सव जो शुरू होगा वह 10 सितंबर 2021 से गणेश महोत्सव समाप्त हो जाएगा 19 सितंबर 2021 को। गणेश विसर्जन रविवार सितंबर 19 को 2021 को होगा। गणेश चतुर्थी मान्यताओं के अनुसार भगवान गणेश को ज्ञान और सौभाग्य का देवता माना जाता है और किसी भी शुभ घटना से पहले उनका आशीर्वाद लेने के लिए उनकी पूजा की जाती है। भगवान गणेश का आशीर्वाद पाने के लिए ये अनुशंसा की जाती है कि उनके भक्तों को गणपति बापा मोरिया का जाप या ओम गं गणपति नमः का जाप करना चाहिए। इसके अलावा लोग भगवान गणेश के सम्मान में उपवास भी रखते हैं और अपने जीवन से अंधकार को दूर करने और उनका आशीर्वाद लेने के लिए अपने घरों में एक दिया जलाते हैं। गणेश चतुर्थी का जो इतिहास है इस प्रकार है। भगवान गणेश हिंदू धर्म में सबसे महत्वपूर्ण देवताओं में से एक हैं। मान्यता है कि इसी दिन भगवान गणेश का जन्म हुआ था और हालांकि भगवान गणेश के जन्म की कहानी अद्भुत और पेचीदा भी है। आपको बता दें कि हिंदू किंवदंतियों के अनुसार भगवान गणेश को देवी पार्वती के चंदन के पेस्ट का उपयोग करके बनाया था। उनके जन्म के बाद देवी पार्वती ने भगवान गणेश से स्नान करने करते समय एक गुफा में प्रवेश के द्वार की रक्षा करने के लिए कहा था। भगवान गणेश ने अपना कर्तव्य बखूबी निभाया और सभी को गुफा में प्रवेश करने से रोक दिया। उन्होंने भगवान शिव, देवी पार्वती के पति और उनके पिता को भी रोक दिया, जिससे वो बहुत क्रोधित हुए और भगवान शिव ने क्रोध में आकर भगवान गणेश का सिर काटकर उनका वध कर दिया। हालांकि उन्होंने बाद में देवी पार्वती को हृदय विदारक देखकर उन्हें पुनर्जीवित कर दिया। भगवान शिव ने भगवान गणेश के सिर को एक हाथी के सिर से बदल दिया और उन्हें पुनर्जीवित कर दिया। गणेश चतुर्थी महोत्सव जो है वह 11 दिनों तक मनाया जाता है और पूरे कार्यक्रम में दैनिक प्रार्थना, मंत्रों का जप और प्रसाद उठाना चढ़ाना शामिल होता है। मोदक को भगवान गणेश का सबसे पसंदीदा माना जाता है। मोदक सबसे ज़्यादा पसंद है। चढ़ाने के लिए मोदक और लड्डू तैयार करते हैं और गणेश गणेश चतुर्थी, अनंत चतुर्थी, गणेश विसर्जन, भगवान गणेश की विदाई के दिन को अनंत चतुर्दशी कहा जाता है। जिस दिन ये दस दिवसीय उत्सव होता है, उत्सव समाप्त होता है, भगवान गणेश की मूर्ति को लेकर संगीत, भक्ति गीत, नृत्य और रंगों के साथ जुलूस निकाले जाते हैं। भक्त मूर्तियों को पवित्र नदी जैसे निकटवर्ती जल निकायों में विसर्जित करते हैं। ऐसा माना जाता है कि मिट्टी की मूर्तियां पानी में घुल जाती हैं और भगवान गणेश कैलाश पर्वत पर लौट आते हैं।
इसलिए इनका विधि विधान से इस दिन पूजा पाठ करना, अभ्यर्चना करना आवश्यक होता है। इस दिन संभव हो तो आप गणेश जी की प्रसन्नता के लिए और गणेश जी की अनुकूलता के लिए आपके कुंडली में अगर कोई अशुभ ग्रह है या गण बुध की दशा आपके लिए अनुकूल नहीं है, लक्ष्मी नारायण योग का लाभ नहीं मिल पा रहा है, या आप लाख काम कर रहे हैं और घर में शांति सुकून नहीं है, परेशानियां बनी हुई हैं, तो आपको ज़्यादा करना कुछ नहीं है। देखिए, आप पर पहले दिन से आप नैवेद्य जरूर ले लें, फल जरूर ले लें। फल और नैवेद्य इसलिए चढ़ाया जाता है कि लिखा है कि फले न फल प्राप्ति स्यात्, फल से ही फल की प्राप्ति होती है। तो एक फल ले लें और एक लड्डू ले लें और एक दुर्वा ले लें और मन में अपनी जो भी मनोकामनाएं हैं वह कहते हुए गणेश जी के चरणों में ठीक 12 बजे, ग्यारह बज के तीस मिनट से लेके बारह बज के तीस मिनट के बीच में इस अभिजीत मुहूर्त में प्रतिदिन उनके चरणों में अर्पित करें। भगवान आपकी बात जरूर सुनेंगे इस 10 दिनों के अंदर। और आप जो है उसमें दुर्वा जरूर रखें। दुर्वा को कांडा बोलते हैं। उसके बारे में कहा गया है कि ओम कांडात कांडात प्ररोहंति परुखः परुखस्परि एवानो दुर्वे प्रतनु सहस्रेण सतेन च। दुर्वा में इतना सेंस है, पेशेंस है कि दुर्वा को आप कहीं भी फेंकेंगे, किसी भी परिस्थिति में रखेंगे, आप छत पे फेंक दे, धरती पे फेंक दे, आग में डाल दें, उसका जरा सा भी अगर मूल बचा रहेगा तो वो जो है वो अपनी प्रकृति खुद बना लेगा। मतलब उसको अपने में बढ़ने की क्षमता है, वह किसी भी विकट परिस्थिति में कहीं भी बढ़ने की जो है उसमें क्षमता है। इसलिए गणेश भगवान से, प्रथम देव, देवता से, आराध्य देवता से हम प्रार्थना करते हैं कि हमारे जीवन में कोई भी काम नहीं बन रहा है, हम परेशान हैं, हमारा धैर्य तुरंत खो जा रहा है, हमारा धैर्य, हम धैर्य विहीन हो जा रहे हैं, तो हे गणपति मुझे धैर्य दीजिए, जैसा आप दुर्वा को दिए हैं। और दुर्वा चढ़ाने से उस व्यक्ति की धैर्य बढ़ती है और निश्चित रूप से ऐसे जातक बेहतर करते हैं। भगवान को अपनी बात सुनानी चाहिए, भगवान सुनने के लिए बैठे हैं। जैसे जज बैठे हैं, आप अपनी अर्जी लगाते हैं, वैसे ही देवताओं के पास अपनी अर्जी लगानी होगी, अपनी बात करनी होगी और देखेंगे वह आपका बात सुनेंगे, आपका बात का निराकरण होगा और आप बेहतरी महसूस करेंगे। आप सब यूं ही बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय माता दी, वंदे मातरम।